हेलो फ्रेंड्स, तो मेरा नाम है Twish देवांगन। तो गाइज़ अगर आप त्रिवेंद्रम जाने की सोच रहे हैं और shree padmanabhswamy temple visit करना चाहते हैं तो गाइज़ ये वीडियो आपके लिए ही है। तो इसे, इस वीडियो को पूरा देखना और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मैं आपको यहाँ के बारे में सब चीज़ बताना, बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे एंट्री फ़ीस, यहाँ की लाइन के बारे में, यहाँ की कितनी दूरी है और यहाँ के ड्रेस कोड, यहाँ मतलब कितने से कितने उम्र लोग जा सकते हैं और कहाँ रुके हैं आप और इस मंदिर का समय क्या है, मैं सब आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में। तो चैनल पे बने रहें। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। तो आप जहाँ से भी हैं, आप वहाँ से रेलवे या फिर फ़्लाइट से जैसे भी आप आ जाइए त्रिवेंद्रम, त्रिवेंद्रम रेलवे स्टेशन या त्रिवेंद्रम एयरपोर्ट। तो एयरपोर्ट से जो आपकी दूरी पड़ेगी छः किलोमीटर और रेलवे स्टेशन से दूरी पड़ेगी डेढ़ किलोमीटर मंदिर तक के डिस्टेंस के लिए। और अगर आपने कोवलम बीच जाने का भी प्लान किया है तो आप कोवलम से भी त्रिवेंद्रम आ सकते हैं, उसकी दूरी लगभग बीस किलोमीटर है। तो अब चलते हैं मंदिर के एंट्री गेट के पास। तो गाइज़ यहाँ पे हम लोग मंदिर के जस्ट एंट्री गेट के पास ही हैं। हमारी ट्रैवलर हमें पीछे छोड़ के गई है वहाँ से। अगर आप चाहते हैं तो मंदिर के अंदर से भी आप धोती रेंट से ले सकते हैं या बाहर आप खरीद भी सकते हैं। तो यहाँ पे हमने बाहरी में धोती खरीदी जिसका कॉस्ट पड़ा हम लोग को लगभग थ्री हंड्रेड, जो लगभग चार मीटर लंबा था। और एक दो मीटर लंबा वाला भी धो-, धोती था जिसका कॉस्ट था डेढ़ सौ रुपये। और यहाँ पे और कई अलग-अलग रंग के धोती भी थे जो आप अंदर पहन के भी जा सकते हैं। ऑरेंज कलर का भी था और एक ब्लैक कलर का भी था जिसे लोग पहन के जा रहे थे, लेकिन ज़्यादातर लोग वाइट प्रीफर करते हैं। तो आप भी अगर वाइट लेना चाहें तो वाइट ले सकते हैं, बाकी आपकी मर्ज़ी। और यहाँ पे आप सब देख सकते हैं बहुत सारे लोग साड़ी में भी हैं, तो साड़ी में भी लोग अंदर जा रहे थे और उन्हें एंट्री मिल रही थी, तो ऐसी दिक्कत नहीं है, कोई भी रंग की साड़ी पहन के जा रहे हैं लोग, तो वहाँ अंदर ऐसी कोई दिक्कत नहीं आई क्योंकि हम भी अंदर विजिट किए थे तो हमने देखा। हम गए हुए थे तीस December दो हज़ार तेईस को, तो यहाँ भीड़ जो थी नॉर्मल ही थी। और वहाँ जो आप गोल्डन कलर का जो देख रहे हैं ये मंदिर का द्वार है। लॉकर आप देख सकते हैं, कोई ऐसा चाबी सिस्टम नहीं है यहाँ पे। यहाँ पे कुछ ऐसा ही ओपन रखा रहेगा आपका सामान और आपको एक उसका कूपन दे दिया जाएगा आपको आपके सामान को वापस लेने के लिए, और उसको उसमें एक नंबर लिखा रहेगा, तो आप जो है अपने सामान को वहाँ रखवा सकते हैं। प्राइस जो है एकदम नॉमिनल है। आप लोगों ने अगर बोर्ड में देखा होगा तो आप पॉज करके देख सकते हैं उसको, जो एकदम नॉमिनल प्राइस है। और हाँ, लेडीज़ जो है अपनी पर्स को ले जा सकती हैं, जिस पे वो ऐसा कुछ सामान नहीं ले जाएंगे, जैसे ईयरफोन हो गया, मोबाइल, ये सब नहीं ले जा सकते। इवन आप सैनिटाइज़र तक नहीं ले जा सकते अपने पर्स में, क्योंकि उसे निकलवा दिया जाएगा वहीं पे, क्योंकि मैंने अपने आंखों से देखा है।
लेडीज़ पर्स ले जाना मैं इसलिए सजेस्ट कर रहा हूँ क्योंकि जेंट्स जो है ले जा नहीं सकते, क्योंकि वो धोती में रहेंगे तो वो कुछ ऐसा रख ही नहीं सकते, और लेडीज़ ले जा सकती हैं तो वो उसमें कैश ले जा सकती हैं। और यहाँ गेट एंट्री गेट के पास में रेंट पे धोती भी है, जिसकी प्राइस लगभग चालीस से साठ रुपये तक के बीच पे है। और बहुत से लोगों का क्वेश्चन था कि हम क्या बेबीज़ को भी ले जा सकते हैं पाँच साल से नीचे वाले को, तो हाँ भाई ले जा सकते हैं। देखो हमारे साथ बेबी है चार साल का और इसे ये भी ले जा सकते हैं हम। तो इसका धोती ज़रूरी नहीं था, लेकिन हमने शौक से पहना दिया इसे। तो पाँच साल से ऊपर वालों को सबको धोती अलाउड है। और लोगों का ये भी क्वेश्चन था कि हाँ वहाँ मौसम ठंडा था क्या ठंड के मौसम पे December पे, तो हाँ मैं December पे ही गया था और मौसम जो था गर्म गर्म था, जिस पे आप जब खुले रहेंगे तो आपको और भी अच्छा लगेगा, क्योंकि हमें तो बहुत पसीना आ रहा था, ऐसा था मौसम December पे। अब बात कर लेते हैं अंदर जाने की। तो गाइस अंदर जाने के बाद आप सब देख सकते हैं, आप जैसे ही एंट्री करेंगे वहाँ गोल्डन जो हमारा जो द्वार है वहाँ से एंट्री करेंगे तो वहाँ पे आपको पूरा चेकिंग होगी। जैसे एयरपोर्ट पे लेडीज़ की चेकिंग होती है, लेडीज़ लोग का अलग तरीके से चेकिंग होता है और बॉयज़ लोग का अलग तरीके से। तो बॉयज़ लोग के पास ज़्यादा कुछ रहता नहीं है, बस ऐसे पुलिस वाले जो रहते हैं वो ऐसे चेक कर लेते हैं अपने मशीन से डायरेक्ट। और धोती पहने रहते हैं तो मेंस की उतनी चेकिंग नहीं होती, वुमेंस की बहुत ज़्यादा चेकिंग है तो उसमें ज़्यादा लंबी लाइन है और जेंट्स की लाइन छोटी रहेगी अंदर, क्योंकि हमारे साथ ऐसा ही हुआ था। अब बात कर लेते हैं अंदर के लाइन लगने के बारे में। तो गाइज़ लाइन जो है दो तरीके की लगेगी, यहाँ पे एक स्पेशल एंट्री रहती है और एक फ्री वाली। तो गाइज़ मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप जो है स्पेशल वाली एंट्री लें, जिसका पर हेड पड़ता है आपको फाइव हंड्रेड रुपीज़, जो हमने लिया हुआ था। तो ये है उस टिकट की फ़ोटो और ये बैक साइड की कुछ इन्फॉर्मेशन लिखी है, वो आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं। इस पाँच सौ रुपये की टिकट में प्रसाद भी इंक्लूडेड है, तो आपको प्रसाद भी मिलेगा इसमें से, और आपको इसमें अलग से फूल भी मिलेगा और अलग से तीन केले भी मिलेंगे आपको प्रसाद चढ़ाने के लिए भगवान पे। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप इसे ले लें। और एक चीज़ जो है मैं आप लोगों को पर्सनली सजेस्ट करना चाहता हूँ कि अगर आप अगर वीआईपी पास से अगर आप आगे जा रहे हैं जो पाँच सौ रुपये वाला है, तो आप जो है अगर पास कोई लेने गया है, आपका कोई अगर आपके पापा गए हैं या आपका कोई बड़ा भाई अगर पास लेने गया है, तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप पहले से लाइन में लग जाएं वीआईपी लाइन में, क्योंकि वीआईपी लाइन भी ऐसी नहीं कि एकदम छोटी सी हो। तो आप जो है पहले से लाइन में लग जाएं जब तक वो टिकट लेके आते हैं, क्योंकि हमने भी कुछ ऐसा ही किया था। हम पहले से लाइन में लगे हुए थे, जब जैसे ही वो टिकट लेके आए और हमारी लाइन कब तब तक आगे बढ़ चुकी थी, तो, तो ये हमारा फ़ायदा हुआ। तो हम लाइन में लगे हुए थे तो हमारा ये फ़ायदा हुआ। मंदिर की टाइमिंग आप देख सकते हैं, यहाँ पे मैं डाल दिया हूँ। अब आगे श्री पद्मनाभ स्वामी जी की मूर्ति आप जो हैं डायरेक्ट मतलब नहीं देख सकते, मतलब एक साथ नहीं देख सकते।
क्योंकि वो जो है तीन खिड़की से आपको दिखने मिलेगा। सबसे पहले उनका पैर दिखेगा, फिर पेट का भाग दिखेगा, फिर सर दिखेगा। दर्शन के बाद आप आसानी से एग्जिट द्वार पर आ सकते हैं। मंदिर के बाहर आकर आप यहाँ पे मार्केट देख सकते हैं। यहाँ पे खाने पीने का स्टॉल लगा हुआ है, नींबू पानी का स्टॉल लगा, तो हमने यहाँ पे नींबू पानी पिया, मम्मी को भी पिलाया यहाँ पे, क्योंकि हमें जो लग गई थी बहुत ज़्यादा गर्मी। तो आशा करता हूँ कि अगर आप भी यहाँ विज़िट करते हैं तो आपका भी दर्शन अच्छे से हो जाए, जैसा कि मेरा हुआ। और उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, तो मेरी वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं जहाँ जहाँ भी घूमने जाता हूँ ऐसे छोटे मोटे व्लॉग्स ज़रूर बनाता हूँ और अपने एक्सपीरियंस को आपके सामने शेयर करता हूँ। तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मेरे वीडियो पे छोटा सा कमेंट ज़रूर कर देना। अगर आपका कोई फ्रेंड जा रहा होगा तो उनके पास शेयर भी कर देना। श्री पद्मनाभ स्वामी जी अपनी कृपा बनाए रखें।